पंचकुला का बेटा शहीद करनलमन प्रीस सिंग सेना मैडल से अनकरेत जिनोंने शहादत को प्राप किया है उस वक्त उनके आवास के बाहर इस वक्त मौझूद है त्रकाश की टीम यहां मौझूद है गमगीन परिवार अंदर है संतप परिवार अंदर घर के अंदर यह जिनें भी सूचना मिल रही है वो यहां पहुँच रहे हैं और इस समय में उनके साथ उन्हें होसला देने के लिए यहां पहुँचे हैं आपको बता दे कि जम्मु कश्मीर के अननतनाक में आतनक बादियां से मुडबेड के दुरान वो शहादत को प्राप हुए उसके पहुए हैं ऐसे में जब सर्च उपरेशन पे लगातार दो दिन इस सर्च उपरेशन चल रहा था जब दूसरे दिन का कल जब इस उपरेशन जारी था उस दिल दौरान ये मुडबेड हुई और गोला बारी दोनों तरफ से हुई और इस गोला बारी में कहीं न कहीं वो सिंग जो है करड़नल मनपी सिंग उन्हें अलंकरित किया गया था क्योंकि इससे पहले उन्होंने कई ऐसे ऑपरेशन को लीड किया था जिसमें आतंकवादियों को माल गिराया गया था और अपने अदम में सहास का जो है समय समय पर वो लुहा मन वाते रही हैं और अब जब से वो पढ़ाती हैं ऐसा उनके जो सही होगी सिक्षक है और जो शिक्षा विभा के दिकाने लोंने बताया है जानकरी दी है तो वो यहां पर अंदर मौजूद है जो पूरी तरह से सदमे में है रो रोक उनका बुरा हाल है अपने पीछे शहीद करनल मनपी सिंग अपना छे साल का बेटा और सवा दो साल की बच्ची और अपनी पत्नी को छोड़ गई है आपको बता दे कि आज पंचकुला ही नहीं पूरे हर्याना पूरे देश में ही मातम का महौल है अर्थप्रकाश के लिए अक्षे के साथ मैं मंग शरान